कोरोना महामारी के साथ-साथ इस समय हमारा देश एक और संकट से लड़ रहा है और वो है अफवाहों का संकट, जो कोरोना से भी भयावह हो सकता है। आए दिन सोशल मीडिया पर कोई ना कोई मैसेज या कोई ना कोई फोटो ऐसा वायरल किया जाता है जिसको लेकर ऐसे दावे किए जाते हैं जो किसी के भी समझ ना आए। हाल ही में सोशल मीडिया पर एक और मैसेज जमकर वायरल हो रहा है। इसमें जो दावा किया जा रहा है वो कुछ ज़्यादा ही अजीब है। सोशल मीडिया पर एक पोस्ट वायरल हो रही है जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में ये कहा जा रहा है कि मोदी जी बने WHO के चेयरमैन, WHO की बागडोर 22 मई से भारत के हाथों में, गौरवान्वित के साथ सभी राष्ट्रवादियों को हार्दिक बधाई। ये पोस्ट जगह-जगह शेयर की जा रही है। एक और पोस्ट ऐसी ही ट्विटर पर भी ट्वीट की गई है और उसमें लिखा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन साल के लिए WHO executive board के चेयरमैन बनेंगे। वो WHO के एग्जीक्यूटिव बोर्ड की पहली मीटिंग में 22 मई 2020 को पद ग्रहण करेंगे। इस मौके की बहुत बधाइयाँ, भारत के नेतृत्व की विराट सफलता की कामना करें। इसी तरह की और भी पोस्ट अलग-अलग जगह की जा रही है, जहां पर प्रधानमंत्री मोदी के बारे में ये कहा जा रहा है कि उन्हें WHO का चेयरमैन बना दिया गया है। लेकिन सोचिए कि अगर ऐसा कुछ होता तो इसे बड़े स्तर पर अपने आप ही जनता के बीच प्रकाशित किया जाता, ना कि इस तरह के पोस्ट वायरल करके बताया जाता कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी WHO के चेयरमैन बन गए हैं। लेकिन जैसे कि हम हमेशा आपसे कहते हैं कि बातों पर विश्वास ना करें, पहले सच तक जाएं फिर आगे बढ़ें। ऐसे ही ये दावा भी झूठा निकला और रिपोर्ट सामने आई। इन रिपोर्ट की माने तो भारत के अलावा 10 और देशों को WHO के एग्जीक्यूटिव बोर्ड में शामिल किया गया है। इसमें रूस, ब्रिटेन और साउथ कोरिया जैसे देश शामिल हैं। आपको बता दें कि इस दावे में कोई सत्यता नहीं है। हाँ, ये बात ज़रूर सामने आ रही है कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री dr. harshvardhan को WHO के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का चेयरमैन बना सकते हैं। वर्ल्ड हेल्थ असेंबली की तिहत्तरवीं बैठक में भारत को एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मेंबरशिप मिली थी और ये सदस्यता तीन साल के लिए दी गई है। 22 मई को एग्जीक्यूटिव बोर्ड की एक सौ सैंतालीसवीं बैठक होगी, जिसमें बोर्ड के चेयरमैन के नाम की घोषणा की जाएगी। आपको बता दें कि WHO का चेयरमैन बनने की प्रक्रिया हर साल होती है और हर साल किसी नए व्यक्ति को चेयरमैन बनाया जाता है। ये पद तीन साल तक किसी एक व्यक्ति के पास नहीं रहता। इसलिए इस viral posts में जो बात कही जा रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को WHO का चेयरमैन बना दिया गया है, वो तो पूरी तरीके से गलत है ही, लेकिन साथ में आपको ये भी बता दें कि ये तीन साल तक चेयरमैन बनाए जाने की बात भी गलत है। किसी को भी WHO के चेयरमैन का पद एक साल से ज़्यादा के लिए नहीं दिया जाता। इसलिए आपसे यही कहेंगे कि अफवाहों पर कम ध्यान दें, जरा विवेक से निर्णय लें और चीज़ों पर विश्वास करें। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.